Corona की पहली और दूसरी लहर ने व्यापारियों को काफी नुकसान पहुंचाया है। नोटिस जारी किया गया है, लेकिन इस मांग के खिलाफ एक सराफा व्यापारी सामने आया है। आइए देखते हैं पूरा मामला और यह सराफा व्यापारी क्यों विरोध कर रहे हैं। आइए देखते हैं ये खास रिपोर्ट। पिछले डेढ़ साल के दौरान सराफा कारोबार के साथ साथ व्यापारियों को भी आर्थिक दिक्कतों का सामना करना पड़ा है। पिछले कई महीनों से कारोबार वैसा नहीं निकला जैसा होना चाहिए था। जुलाई से कानून हर्ट बनाया है। 1 जुलाई 2021 तो अब उनके पास पुराने स्टॉक की मांग की जा रही है, लेकिन समस्या यह है कि BIS द्वारा की गई मांग को कैसा पूरा किया जाए।
बघा, सोळा जून दोन हजार एकवीसला हॉलमार्क कायदा भारतात लागू झालेला आहे. फक्त आणि फक्त ज्या डिस्ट्रिक्टमध्ये हॉलमार्कचे लॅबॉरेटरी आहे सध्या हे तिथे लागू केलेलं आहे. कारण आज पण इन्फ्रास्ट्रक्चरची कमी हे दाखवत आहे, कारण की आठशेच्या जवळजवळ जिल्हे असूनसुद्धा फक्त आणि फक्त दोनशे छप्पन डिस्ट्रिक्टमध्ये लागू केल्या गेल्या. याचा अर्थ असा आहे की कुठे ना कुठे इन्फ्रास्ट्रक्चरची कमी आहे, नंबर वन. नंबर टू, एका वेळेस हॉलमार्क आणि एच यू आय डी हे दोघांनाही पंधरा दिवसाच्या कालावधीत लावण्यात आलेला आहे. एक जुलै दोन हजार एकवीसला एच यू आय डी पण या इंडस्ट्रीमध्ये थोपला गेलेला आहे, जे की असंग म्हणजे कुठे ना कुठे अनप्रॅक्टिकल लॉ आहे हा एक प्रकारचा. कारण असं आहे की एच यू आय डी आल्यानंतर आम्ही कुठलेही दागिने ऑल्ट्रेशन करू शकणार नाही. ग्राहक जेव्हा आमच्याकडे येतात, ग्राहक आल्यानंतर त्यांना बरेचदा नेकलेस असेल समजा, तर मागची चेन त्यांना नको असेल तर आम्हाला ते कट करून त्यांना विकता येणार नाही. समजा मंगळसूत्र असेल मोठं, त्या मंगळसूत्राला समजा तुम्हाला लॉकेट चेंज करायचं असेल तर आम्हाला ते करता येणार नाही. लॉंग चेन असेल समजा, ते चेनला जर कोणाला छोटी करून पाहिजे असेल ते आम्हाला करता येणार नाही.
भारत में पिछले 20 सालों से हॉलमार्क की शुरुआत की गई और 2019 से इसे उस जिले में अनिवार्य कर दिया गया जहां महाराष्ट्र में हॉलमार्क सेंटर है। इसका सराफा व्यापारियों द्वारा भी स्वागत किया गया, लेकिन सरकार ने नहीं किया। nagpur शहर में 3000 सराफा व्यापारी है, लेकिन दो सिर्फ केंद्र है। इसलिए सवाल यह है कि हॉलमार्किंग कैसे की जाए। इसके अलावा अब जब भारतीय मानक ब्यूरो ने एक नया कानून एच यू आर डी बनाया है तो एक नई समस्या का सामना करना पड़ रहा है। इसलिए सराफा व्यापारी इस कानून को रद्द करने की मांग कर रहे हैं। भारत में 800 से अधिक जिले हैं, लेकिन 256 जिलों में ही केवल हॉलमार्क केंद्र है। विदर्भ को देखते हुए विदर्भ के 8 जिलों में केवल 3 स्थानों पर हॉलमार्क केंद्र नहीं है। वे पुराने आभूषणों की जानकारी देने पर अड़े हैं क्योंकि कानून आया है।
करीब हजार ज्वेलर को भेजा है। जो फॉर्मेट था वो फॉर्मेट चेंज हुआ है और लास्ट डेट एक्सटेंड की गई है, तो वो सब हमने करीब हजार ज्वेलर को 28 तारीख को भेज दी। पुराना हॉलमार्क का जो था, 4 मार्क वाला सोना कितना उनके पास है वो मांगा गया था, मांगा गया है। 4 मार्क जो था पहले, जैसा BIS हॉलमार्किंग में 4 मार्क हुआ करते थे, जैसा BIS का लोगो, प्यूरिटी का मार्क, हाल, ज्वेलर्स का मार्क ज्वेलर्स का शॉप का मार्क और हॉलमार्किंग सेंटर का मार्क, वो चेंज होकर अभी H U I D system आ गई है जो एक जुलाई से लागू हो गई है। इसमें तीन मार्क है। वो तीन मार्क वाला सोना एक जुलाई से आने वाला है करके पुराना सोना कितना है उनके पास स्टॉक, वो मिनिस्ट्री ने जानने की कोशिश की in the form of declaration. वो डिक्लेरेशन का फॉर्म हमने सबको भेज दिया है।
इन सभी मध्य सराफा व्यापारियों को नुकसान हुआ है। सवाल यह है कि पुराने स्टॉक की गणना कैसे की जाए। इस तरह भारतीय मानक ब्यूरो ने सराफा व्यापारियों से कहा है कि उन्हें जानकारी मांगने का कोई अधिकार नहीं है। सराफा व्यापारियों ने सरकार को चेतावनी दी है, यदि व्यापारियों पर विचार नहीं किया गया तो आंदोलन होगा। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट, BCN news nagpur.